पूरा महीना रोज़ा और इबादत करने के बाद आज सबसे खुशी वाला ईद का दिन है तो हम सुबह उठ गए और नहा के आ गए मस्जिद फजर की नमाज़ पढ़ने। और हम तो थोड़ा बहुत सो गए थे, लेकिन मारिया और मम्मी रात तक जाके ईद के लिए बढ़िया बढ़िया डिश बना रहे थे। इस बार ईद पर मैंने और पापा ने सेम सेम कुर्ता पैजामा सिलाया था तो आपको हमारा कुर्ता पैजामा कैसा लगा कमेंट करके बताओ। फिर हमने खुशबू के लिए अतर लगाया और ईद उल फितर की नमाज़ पढ़ने से पहले कुछ मीठा खा के जाना हमारे हुजूर की सुन्नत है। तो मम्मी ने शीर खुरमा बनाया था तो शीर खुरमा खा के हमने मुँह मीठा किया। और हमारी मस्जिद में ईद उल फितर की दो जमात थी, एक सवा सात बजे की और एक आठ बजे की तो हमें पहली जमात में नमाज़ पढ़ना था। तो पापा और मैं स्कूटर से आ गए मस्जिद। हम नमाज़ के लिए बैठे ही थे, लेकिन तभी एक अंकल आए और मुझे ये टोपी गिफ्ट कर रहे तो किसी ने मुझे पहली बार ऐसी टोपी गिफ्ट की है तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। नमाज़ के बाद मैंने और पापा ने एक दूसरे को गले लगाया और Eid Mubarak बोला और पापा ने मुझे बहुत प्यार भी किया। फिर मैं अपने मौलाना से गले मिला और यही मुझे अरबी की तालीम देते हैं और इस मस्जिद के इमाम भी हैं। ईद के दिन सबसे प्यार से मिलना, गले लगना और Eid Mubarak बोलना काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप सबको भी हमारी तरफ़ से Eid Mubarak. Thank you, bye.